Bihar Board Matric परीक्षा का रिजल्ट कभी भी हो सकता है जारी। Bihar Board Matric परीक्षा रिजल्ट को लेकर के काफ़ी बड़ी खबर प्रकाशित किया गया है। सभी छात्रों के लिए उस खबर को जानना बेहद जरूरी है। जो भी छात्र इस बार मैट्रिक परीक्षा का एग्जाम दिए हैं, वे लोग मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट को लेकर के इंतजार कर रहे हैं, तो अब जो है कि उनका इंतजार खत्म होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम आपको रिजल्ट टाइम को बताएंगे कि मैट्रिक परीक्षा का जो रिजल्ट है कब आ रहा है और खबर में क्या प्रकाशित किया गया है और मैट्रिक परीक्षा का जो रिजल्ट है कभी भी जारी हो सकता है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, Whatsapp group को ज्वाइन कर लीजिए ताकि वहां पर आपको पेपर का कटिंग मिलता रहे और मैट्रिक रिजल्ट और एडमिशन से संबंधित न्यूज़ आपको मिलता रहे। तो चलिए उस बड़ी खबर को जानते हैं जो मैट्रिक रिजल्ट को लेकर के प्रकाशित किया गया है। तो यहाँ पर आप अमर उजाला न्यूज़ के अनुसार देख सकते हैं। अमर उजाला न्यूज़ के अनुसार जो काफ़ी बड़ी खबर प्रकाशित की गई है, Bihar Board 10th Result 2020 इस दिन जारी हो सकते हैं परिणाम। यहाँ पर जो है कि फाइनल परिणाम की तिथि को बताया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कि Bihar board 10वीं कक्षा की परीक्षा का परिणाम मई के पहले या दूसरे सप्ताह में जारी होने की संभावना है। यानी मई के पहले या दूसरे सप्ताह में, यानी कभी भी रिजल्ट जारी हो सकता है, क्योंकि जैसे ही 3 मई को लॉकडाउन खत्म होगा और मैट्रिक कॉपी की जांच शुरू होगा और जैसे ही कॉपी जांच जो है कि खत्म होगा तो कभी भी मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जा सकता है। और आधा घंटे पहले जो है आपको ट्विटर पर इसकी जानकारी मिल सकती है, नहीं तो वो अभी नहीं मिलेगा। रिजल्ट जब जारी होगा तब आप लोग जान पाएंगे। तो जैसा कि आप लोग इंटर के रिजल्ट में देख चुके हैं कि ऐसा ही किया गया था, पेपर में भी नहीं आया था कि लोग जान सके थे कि आज रिजल्ट जारी होगा। जब रिजल्ट जारी किया गया तब छात्र जाने। तो वही जो है कि मैट्रिक परीक्षा में भी होने वाला है। और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ समय पहले बोर्ड ने अध्यक्ष आनंद किशोर ने जानकारी दी थी कि 10वीं कक्षा का रिजल्ट जल्दी ही घोषित हो सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जल्दी ही घोषित हो सकता है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि कॉपियों का मूल्यांकन लगभग 75% पूरा हो चुका है और मूल्यांकन प्रक्रिया को समाप्त करने में कुछ ही दिन लगेंगे और संभावना है कि 10 मई तक जो है कि परीक्षा परिणाम जारी किया जा सकता है। तो यहाँ पर 10 मई की संभावना दिया है, तो 10 मई से जो है कि पहले भी रिजल्ट जारी हो सकता है। तो इसलिए आप लोग चाहते हैं कि सबसे पहले रिजल्ट की जानकारी मिले तो इस चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। तो ये काफ़ी बड़ी खबर था सभी छात्रों के लिए, क्योंकि आप लोग जो सोच रहे हैं कि आप लोगों को पेपर में पहले सूचना मिलेगा उसके बाद मैट्रिक परीक्षा का रिजल्ट जारी होगा, तो देखिए।